नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या समाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand के 3345 पंचायतों को आधुनिक सुविधाओं से लैस करेगी Jharkhand सरकार। हेमंत सोरेन सरकार राज्य के सभी पंचायतों को आधुनिक सुविधाओं से लैस करेगी। मुख्यमंत्री के निर्देश पर पंचायत सचिवालय सुदृढ़ीकरण योजना की रूपरेखा तैयार कर ली गई है। ऐसा कर सरकार ग्रामीण जनता को सरकार द्वारा प्रदत्त सेवाओं एवं योजनाओं का लाभ दिलाना चाहती है। इसके लिए ग्राम पंचायत सचिवालय भवन को आधुनिक तकनीकी एवं न्यूनतम आधारभूत संरचना और सेवा से लैस किया जाएगा। बता दें, योजना को गति देने के लिए पंचायत सचिवालय सुदृढ़ीकरण की मंजूरी कैबिनेट से विगत दिनों ही मिल चुकी है। अब राज्य के 4345 पंचायतों के सुदृढ़ीकरण का कार्य जल्द प्रारंभ होगा। पंचायत सचिवालय सुदृढ़ीकरण के लिए राज्य सरकार सभी ग्राम पंचायत सचिवालय भवन के पक्की सड़क तक पहुंच पथ सुनिश्चित करेगी। वहीं पंचायत सचिवालय में एक प्रज्ञा केंद्र स्थापित किया जाएगा। सभी पंचायत सचिवालय में बैंक शाखा, ATM payment bank, Indian post bank की शाखा की स्थापना कराई जाएगी। कोडरमा में 1 अप्रैल को अंडर 16 क्रिकेट खिलाड़ियों का ट्रायल। कोडरमा में Jharkhand स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन की ओर से खेले जाने वाले inter district under 16 cricket tournament के लिए जिला के अंडर 16 खिलाड़ियों का ट्रायल 1 अप्रैल को रखा गया है। यह ट्रायल चंदवारा स्थित पुलिस लाइन मैदान में सुबह 8 बजे से होगा। ट्रायल देते वक्त खिलाड़ियों को अपने साथ डिजिटल जन्म प्रमाण पत्र, 3 साल का मार्कशीट, आधार कार्ड, माता या पिता का आधार कार्ड व साथ ही अपना क्रिकेट किट और ड्रेस में आना अनिवार्य है। खिलाड़ी मैदान में ओम प्रकाश और सुमन कुमार को रिपोर्ट करेंगे। वहीं आधार पर अच्छे और उपयुक्त खिलाड़ियों का चयन कैंप के लिए किया जाएगा। कैंप में अच्छा प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों से जिला की अंडर 16 क्रिकेट टीम बनाई जाएगी, जिसकी जानकारी जिला क्रिकेट एसोसिएशन के सचिव दिनेश सिंह ने दी है। धनबाद नगर निगम में सुरक्षा कर्मियों की भर्ती। पिछले दिनों Jharkhand खनिज क्षेत्र विकास प्राधिकार कर्मियों और नगर निगम के बीच हुई झड़प के बाद नगर निगम ने अपने यहां निजी सुरक्षा कर्मियों की बहाली करने का निर्णय लिया है। इसके आलोक में बुधवार को नगर निगम की ओर से 10 एक्स आर्मी मैन की बहाली करने का पत्र निकाल दिया गया है। इन्हें 17,000 रुपये मासिक मानदेय भुगतान होगा। नगर आयुक्त सत्येंद्र कुमार ने बताया कि सुरक्षा के लिहाज से इन कर्मियों की बहाली जरूरी थी। इन्फोर्समेंट टीम भी अतिक्रमण हटाओ अभियान और अन्य कार्यों में जाती है, इसके लिए फोर्स का होना बेहद जरूरी है। रामनवमी पर बदलेगा मौसम। Jharkhand में मौसम का मिजाज बदलने वाला है। 9 जिलों में तेज हवाओं के साथ बारिश हो सकती है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने 29 मार्च से 31 मार्च तक Ranchi जिले के दक्षिणी और निकटवर्ती मध्य भागों में गर्जन के साथ साथ वर्षा की संभावना जाहिर की है।
वहीं बदलते मौसम के बावजूद अभी तापमान में किसी तरह के बदलाव की संभावना नहीं है। मौसम विभाग ने लोगों को सतर्क रहने की अपील की है। जिन 9 जिलों में मौसम में बदलाव होंगे उसमें Ranchi, सिमडेगा, गुमला, लोहरदगा, खूंटी, रामगढ़, बोकारो, धनबाद और जामताड़ा शामिल है। बता दें राज्य के कई जिलों में बुधवार को बारिश की संभावना जाहिर की गई है। इसके अलावा 30 और 31 मार्च को बारिश की संभावना है। Jharkhand में अप्रैल से मॉर्निंग में हो जाएंगे स्कूल। Jharkhand के सभी सरकारी और निजी स्कूल अप्रैल से मॉर्निंग हो जाएंगे, यानी यहां कक्षाएं अब 9 बजे के बदले सुबह 7 बजे से शुरू होगी। यह व्यवस्था अगले 3 महीने यानी 30 जून तक बनी रहेगी। बता दें 1 अप्रैल को शनिवार होने के चलते 3 अप्रैल से नियमित प्रातःकालीन कक्षाएं शुरू होगी। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग की ओर से सरकारी स्कूलों का संचालन अब सामान्य दिनों में सुबह 8:45 से शाम 4 बजे तक और गर्मी में 6:45 से दोपहर 2 बजे तक करने का विरोध शुरू हो गया है। शिक्षकों ने इसे तुगलकी फरमान करार दिया है। इस फरमान को न बदले जाने की स्थिति में सरकारी शिक्षकों ने आंदोलन की चेतावनी दी है। बता दें Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ ने शिक्षा सचिव से मिलकर इस फरमान को वापस लेने की मांग की है। शिक्षकों का कहना है कि नया टाइम टेबल किसी भी स्थिति में व्यवहारिक नहीं है। Ranchi से अब श्रीनगर जाना होगा आसान। Jharkhand के लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी है। बता दें अब राजधानी Ranchi से श्रीनगर जाना बेहद ही आसान होगा। दरअसल Ranchi से श्रीनगर के लिए ट्रेन सेवा की शुरुआत की जा रही है। अब Jharkhand के लोग भी ट्रेन से जम्मू कश्मीर की यात्रा कर सकेंगे। Jharkhand के लोग दुनिया के सबसे ऊंचे ब्रिज चिनाब का लुत्फ उठा सकेंगे। यह ट्रेन कटरा होते हुए अंजी और चिनाब ब्रिज होकर श्रीनगर तक जाएगी। बता दें कि देश का पहला रेलवे केबल ब्रिज कश्मीर के अंजी में बना जा रहा है। श्रीनगर जाने के लिए इस ब्रिज से होकर ट्रेनें चलेंगी। कटरा से श्रीनगर जाने के दौरान यात्रियों को इस ब्रिज का भी लुत्फ उठा सकेंगे। Jharkhand में बालू का अवैध उठाव हुआ तो गंभीर परिणाम भुगतने होंगे, हाईकोर्ट। Jharkhand हाईकोर्ट ने राज्य में बिना टेंडर के बालू के अवैध उठाव को लेकर दायर जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए राज्य सरकार को 3 सप्ताह में जवाब दायर करने का निर्देश दिया। चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र व जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ ने मामले की सुनवाई के दौरान राज्य सरकार को यह सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है कि राज्य में कहीं भी बालू का अवैध उत्खनन व उठाव नहीं हो सके। जब बालू टेंडर का आवंटन हो जाए, लाइसेंस मिल जाए तो उसका उठाव किया जा सकता है। खंडपीठ ने कहा है कि आदेश का उल्लंघन करने पर गंभीर परिणाम भुगतने होंगे। धनबाद के शहीद निर्मल महतो मेडिकल के लिए ड्रेस कोड जारी। धनबाद के शहीद Nirmal Mahto medical college and hospital में मेडिकल स्टाफ की पहचान अब अलग अलग रंग के कपड़ों से हो सकेगी। स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग ने अस्पताल कर्मियों के ड्रेस कोड जारी किया है। सफाई कर्मी से लेकर कैंटीन, पैरामेडिकल टेक्नीशियन, मैनेजर आदि के लिए अलग अलग रंग के ड्रेस कोड जारी किए गए हैं। अब प्रबंधन इसकी व्यवस्था करने में जुट गया है। अस्पताल प्रबंधन के अनुसार ओटी में कार्यरत टेक्नीशियन को ड्रेस कोड के अनुसार वर्दी प्रदान करने की पहल शुरू कर दी गई है। जल्द ही अन्य कर्मियों को भी ड्रेस उपलब्ध कराया जाएगा।
Ranchi से पटना के बीच चलने वाली वंदे भारत की आई डेट। Jharkhand और बिहार के लोगों का इंतजार खत्म हो गया। बता दें, दोनों राज्यों के बीच चलने वाली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की डेट आ गई है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने खुद इस तारीख का ऐलान किया है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा है कि 25 अप्रैल से Jharkhand की राजधानी Ranchi और बिहार की राजधानी पटना के बीच देश की सबसे अत्याधुनिक ट्रेन वंदे भारत दौड़ने लगेगी। रेलवे ने जो जानकारी दी है उसके मुताबिक Ranchi Patna Vande Bharat express train 25 अप्रैल 2023 से Ranchi से सुबह 7:30 पर रवाना होगी। सप्ताह में 6 दिन चलने वाली यह ट्रेन टाटी सिलवे, बड़का काना, हजारीबाग टाउन, कोडरमा, गया, जहानाबाद होते हुए पटना पहुंचेगी। वहीं दूसरी तरफ पटना से यह ट्रेन सुबह 6:45 से रवाना होगी और जहानाबाद, गया, कोडरमा, हजारीबाग टाउन, बड़का खाना, टाटी सिलवे के रास्ते Ranchi आएगी। हाई कोर्ट ने सरकार से पूछा, कई संस्थाओं में पद क्यों खाली है। Jharkhand हाई कोर्ट ने सूचना आयोग, लोकायुक्त समेत 12 संवैधानिक संस्थाओं में खाली पद को लेकर राज्य सरकार से सवाल पूछा है। कोर्ट ने कहा है कि इन जगहों पर जल्द से जल्द नियुक्ति की जाए। Jharkhand हाई कोर्ट ने राज्य में बाल आयोग, सूचना आयोग, मानवाधिकार आयोग, पुलिस कंप्लेंट अथॉरिटी, लोकायुक्त सहित करीब 12 संवैधानिक संस्थाओं में अध्यक्ष एवं सदस्यों के पद खाली रहने पर राज्य सरकार से जवाब मांगा। कोर्ट ने मौखिक तौर पर कहा है कि अगर राज्य सरकार इन पदों को भरने पर कोई एक्शन नहीं लेती है तो इस संबंध में कोर्ट दिशा निर्देश जारी करेगी। हाई कोर्ट ने चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र की अध्यक्षता वाली खंडपीठ ने एडवोकेट एसोसिएशन की जनहित याचिका पर बुधवार को सुनवाई की है। Jharkhand में संगठित आपराधिक गिरोह पर कसेगा नकेल। Jharkhand में संगठित आपराधिक गिरोहों पर लगाम कसने के लिए नई कवायद शुरू की गई है। क्राइम की दुनिया में आ रहे हर दिन नए चेहरे की वजह से यह पहल सीआईडी के द्वारा शुरू की गई है। इसमें संगठित आपराधिक गिरोहों पर लगाम कसने के लिए गैंग और उनके सदस्यों को नए सिरे से चिन्हित कर उनकी सूची तैयार की जा रही है। बता दें, Jharkhand में एक दर्जन से ज़्यादा संगठित आपराधिक गिरोह सक्रिय हैं। इन संगठित आपराधिक गिरोहों पर लगाम कसने के लिए गिरोह और उनके सदस्यों को नए सिरे से चिन्हित किया जा रहा है। सीआईडी मुख्यालय ने सभी जिलों के एसपी को पत्र लिखकर इस संबंध में कार्रवाई का निर्देश दिया है। अवैध बालू उठाव बना काली कमाई का जरिया, बाबूलाल मरांडी। Jharkhand में बालू के अवैध खनन, परिवहन व उठाव के मुद्दे पर राज्य की Hemant सरकार घिरती जा रही है। बालू के अवैध उठाव पर हाई कोर्ट की तल्ख टिप्पणी के बाद अब बीजेपी ने भी सरकार पर निशाना साधा है। बाबूलाल मरांडी ने आरोप लगाया है कि टेंडर प्रक्रिया को जानबूझकर 3 साल तक लटकाए रखना दर्शाता है कि सरकार बालू के अवैध उठाव के माध्यम से काली कमाई जारी रखना चाहती है। बाबूलाल ने कहा है कि तस्करों का दुस्साहस इतना है कि अधिकारी लाचार दिख रहे हैं। अधिकारियों को रौंदने की कोशिश भी हो चुकी है।
बाल विवाह कराने वालों का खैर नहीं। Jharkhand सरकार ने बाल विवाह जैसी कुरीति को रोकथाम के लिए अहम कदम उठाया है। Jharkhand सरकार ने महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग, महिला पर्यवेक्षिका, प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी, सीओ, बाल विकास परियोजना अधिकारी, अनुमंडल पदाधिकारी, जिला कल्याण पदाधिकारी, उपायुक्त, प्रमंडलीय आयुक्त और प्रखंड विकास पदाधिकारी को बाल विवाह निषेध पदाधिकारी के रूप में नामांकित किया है। पहले केवल बाल विकास पदाधिकारी ही इस कार्य में लगाए जाते थे। बता दें, समाज कल्याण विभाग के निर्देश पर अब पूरे राज्य में बाल विवाह निषेध पदाधिकारी के रूप में बाल विवाह के खिलाफ कार्य करेंगे। एमएलए समरी के जाति प्रमाण पत्र का मामला। कांके से भाजपा विधायक समरी लाल के कास्ट सर्टिफिकेट को सही करार दिए जाने के Jharkhand हाईकोर्ट के एकल पीठ के आदेश को चुनौती देने वाली याचिका पर बुधवार को सुनवाई हुई। हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र और जस्टिस रंगोन मुखोपाध्याय की खंडपीठ ने सुरेश बैठा की अपील पर सुनवाई की। अदालत ने इस मामले में दायर तीनों अपील पर एक साथ सुनवाई का निर्देश दिया। हाई कोर्ट की डबल बेंच ने इस मामले की अगली सुनवाई के लिए 19 अप्रैल की तारीख मुकर्रर की है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.